दरिंदगी की भी हद होती है। कुछ लोग तो दरिंदगी की हद को इतना पार कर जाते हैं कि इंसानियत भी वहाँ पर शर्मसार हो जाती है। आज की घटना में भी दरिंदगी को पार किया और बेशर्मी की भी हद होती है, बेशर्मी को भी लांघा गया। यहाँ पर क्या होता है, बेटी से मिलने के बेटी से मिलने आए दामाद को पहले तो जमकर पीटा, फिर उसको बेहोश कर दिया कोई दवाई वगैरह लगा करके, और फिर उसके प्राइवेट पार्ट में स्टील का गिलास घुसेड़ दिया। दोस्तों, उसके बाद वह जब हॉस्पिटल में जाता है, चेकअप कराता है, तो उसको पता चलता है कि उसके साथ उसके ससुराल वालों ने ऐसा कृत्य कर दिया है। यहाँ पर उनकी खुद की बेटी गैर चलन थी, दामाद ने विरोध किया, लेकिन फिर भी उन लोगों ने दामाद के ऊपर ही कहर बरपाया, अपनी बेटी से कुछ नहीं कहा। तो आखिर मामला क्या था, इसके बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर हम लेने वाले हैं। दोस्तों, डॉक्टर भी हैरान रह गए थे कि आखिर यह गिलास प्राइवेट पार्ट में गया कैसे। यह घटना बिहार के मुजफ्फरपुर के एक गाँव की है, जहाँ पर क्या होता है, पवन कुमार दास नाम का एक लड़का रहता है और उसके घर में उसके माता पिता और उसका एक बड़ा भाई है। बड़े भाई की शादी हो चुकी है और इधर अब पवन कुमार की भी घर वाले शादी करवाना चाहते हैं। तो पवन कुमार की भी शादी करवा दी जाती है पड़ोस के ही गांव में एक लड़की से। शादी होने के बाद वह अपने घर आती है दुल्हन बनकर, और फिर यहाँ पर ये सभी लोग खुशी से रहते हैं, हंसी खुशी समय गुजरता है। धीरे धीरे तकरीबन पाँच साल गुजर जाते हैं और पाँच साल गुजरने के बाद अब पवन कुमार की एक बेटी है, एक बेटा है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर उसकी जो पत्नी है वह ज़्यादातर अपने मायके की तरफ भागा करती है। दो चार दिन यहाँ पर रहती और फिर उसके बाद अपने मायके भाग जाया करती। यानी कि यहाँ पर बताया है पवन कुमार ने कि पिछले पाँच साल में उसकी पत्नी बस चार महीने ही उसके पास रही होगी उसके साथ, बाकी का समय उसने अपने ससुराल में, अपने मायके में गुजारा है। तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, वह बार बार अपने मायके जाया करती। तो पवन पहले पहले तो यह सोचता था कि शायद माँ बाप से अलग हुई है, इसका मन नहीं लगता होगा और गांव तो पास में ही है, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह से समय गुजरता चला जाता है, दो बच्चे हो जाते हैं, लेकिन अभी भी वह बार बार जाना बंद नहीं करती है। गांव के लोग भी आवाज़ उठाने लगते हैं कि भाई तुम्हारी पत्नी तो रास्ता नापती घूमती है, हमेशा इधर से उधर, उधर से इधर, और कई बार तो मायके में जाकर बैठ जाया करती, तो छः छः महीने के लिए वहीं पर रह जाया करती थी। अब यहाँ पर यह बात पवन कुमार के मन में भी घर करने लगती है कि आखिर यह मामला चल रहा है तो कैसे चल रहा है। हमारे आस पड़ोस में भी बहुत सारे लोगों की पत्नियां हैं, वो तो इतनी जल्दी जल्दी नहीं जाती अपने मायके, लेकिन फिर भी वह इस बात को झेल रहा होता है, समय को गुजार रहा होता है। एक दिन क्या होता है, पवन कुमार दास को कुछ सामान लेना था किसी बेचने वाले से, रहड़ी वाले से। उसकी जेब में पैसे नहीं थे तो वह भागकर घर के अंदर जाता है, पत्नी को आवाज़ लगाता है कुछ पैसे दो, मुझे सामान लेना है। पत्नी शायद बाथरूम में नहा रही थी तो उसने कह दिया कि अभी मैं नहा रही हूँ। तो वह जाता है कमरे के अंदर और अपनी पत्नी के पर्स में से कुछ पैसे लेता है, लेकिन जैसे वह कुछ पैसे लेता है तो उस पर्स के अंदर एक लड़के का फ़ोटो भी था।
और वह फ़ोटो ऐसा था जो ना उनकी रिश्तेदारी में से कोई लड़का था और ना ही वह जो पवन कुमार दास है वह उस लड़के को जानता था। अब यहाँ पर उसको शक हो जाता है कि पिछले पाँच साल में यह घर पर क्यों नहीं टिकती है, बार बार मायके क्यों जाती है, यह लड़का इसके मायके का ही है और इससे इसके प्रेम प्रसंग है, इसके लिए ही ये जाती है। उसके बाद दोस्तों वह गर्म हो जाता है और गुस्से से बेकाबू हो जाता है। उसकी पत्नी नहाकर निकलती है तो उसको तुरंत फ़ोटो दिखाता है कि फ़ोटो किसका है। उसकी पत्नी भी इधर उधर की बातें करने लगती है, लेकिन यहाँ पर अब यह साफ हो जाता है कि उसकी पत्नी का अफेयर चला हुआ था उसके मायके में, तभी वह बार बार जाया करती थी अपने मायके और वह अपने ससुराल में टिका नहीं करती थी ज़्यादा समय। इस बात को लेकर दोनों पति पत्नी के बीच में झगड़ा होता है। पवन कुमार दास के माता पिता कहते हैं कि बेटा रहने दे, झगड़ा करने से अब क्या होता है, अब यह जैसी है वो वैसी तो रहेगी ही। अब यहाँ पर जैसे दोनों पति पत्नी के बीच में झगड़ा बढ़ता है तो वह पत्नी रूठ करके अपने मायके चली जाती है और फिर दोस्तों वहीं पर बैठ जाती है। अब 10-15 दिन गुजर जाते हैं, वह वापस आने का नाम नहीं लेती है। इधर जो वह लड़का था पवन कुमार दास, वह अपनी सास और ससुर के पास फ़ोन करता है कि यह गलती कर रही है, इसका किसी न किसी के साथ चक्कर है और मुझे जब पता लग गया तो यह रूठ करके वहाँ पर चली गई है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर उसके जो ससुराल वाले होते हैं पवन कुमार दास के, वह उल्टा आरोप पवन कुमार के ऊपर ही लगाने लगते हैं कि हमारी बेटी का ऐसा वैसा कोई चक्कर नहीं है, तुम ही पागल हो, तुम ही हमारी बेटी पर शक करते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पवन कुमार दास अपने अरमानों को अपने सीने में दफन करके रह जाता है और फिर और 10-20 दिन गुजर जाते हैं तो क्योंकि उसका बच्चों के बगैर मन नहीं लग रहा था, उसकी पत्नी उसके दोनों बच्चों को ले गई थी अपने साथ, तो वह सोच लेता है कि अब पत्नी को खुद ही जाकर लाना पड़ेगा। वह वहाँ पर पहुँच जाता है और जाकर उनकी बेटी की करतूत उन उसके घर वालों को बताता है कि तुम्हारी बेटी अवैध संबंध रखती है किसी लड़के के साथ और उस लड़के का फोटो मैंने इसके पर्स में देखा था। लेकिन दोस्तों माँ बाप इस बात को मानने से इनकार कर देते हैं और अब क्या होता है, पवन कुमार के साथ उल्टा मारपीट करने लगते हैं, जबकि उनको अपनी बेटी को समझाना चाहिए था कि आखिर तू कर क्या रही है, और उनको इतना भी पता होना चाहिए था कि ये बार बार यहाँ पर भागती क्यों है, क्यों वापस आती है। लेकिन पवन कुमार दास को पीटा जाता है और बुरी तरह से पीट पीट कर उसको किसी दवाई के द्वारा बेहोश कर दिया जाता है। और फिर दोस्तों जैसे सुबह होती है, सुबह जैसे वह उठता है, बेहोशी टूटती है, तो वह उठकर अपने ऑटो को लेकर के अपने गांव वापस आ जाता है, क्योंकि पवन कुमार दास ऑटो चलाया करता था। अब दोस्तों क्या होता है, वह घर पर आ जाता है। घर पर आने के बाद उसके पेट में बहुत ज़ोर से दर्द होता है। वह अपने माँ बाप को लेकर हॉस्पिटल पहुंचता है, अपने भाई को लेकर, और वहाँ पर जाकर डॉक्टर कहते हैं कि हमें तुम्हारा एक्सरा वगैरह करना पड़ेगा। तो उसका जब एक्सरा किया जाता है तो उसके प्राइवेट पार्ट में एक स्टील का गिलास नज़र आ जाता है। यह देखकर डॉक्टर भी हैरान रह जाते हैं कि आखिर यह गिलास इनके प्राइवेट पार्ट में गया तो गया कैसे। ऑपरेशन किया जाता है, उस गिलास को निकाला जाता है और दोस्तों यहाँ पर जो पवन कुमार दास होता है उसकी हालत बहुत ज़्यादा पतली हो जाती है और डॉक्टर भी इस बात से एक तरह से अचंभे में है कि यह गिलास इसके प्राइवेट पार्ट में गया तो गया कैसे, आंत में फंसा तो फंसा कैसे। वह निकाल कर सभी लोगों को दिखाते हैं उस गिलास को और यह बात अचंभे में कर देने वाली होती है। यानी कि सीधा सीधा मतलब ये है जब पवन कुमार को बेहोश किया गया था तो उसके बाद असली दरिंदगी चालू वहाँ पर उसके साथ की जाती है। उसके प्राइवेट पार्ट में गिलास घुसा दिया जाता है और फिर उसको ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों पवन कुमार अब ये कह रहा है कि मैं उसको अपने साथ नहीं रखूँगा, और यहाँ पर अभी वह भी यह कह रहे हैं कि हमने कोई गिलास वगैरह नहीं घुसाया, तो वह गिलास आया कहाँ से प्राइवेट पार्ट के अंदर। तो यहाँ पर मामला अभी यह अधर में लटका हुआ है। पवन कुमार उस पत्नी को लाना नहीं चाहता है, वह कह रहा है कि मेरे बच्चों को मुझे दे दो और उसके बाद मैं इसको नहीं रखूँगा। लेकिन यहाँ पर अभी मामला तनातनी में चला हुआ है। और यहाँ पर जिस लड़के के चक्कर में यह काम हुआ था, उस लड़के और जो पवन कुमार दास की पत्नी है उसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं है। वे अभी भी गैर संबंधों में हैं, अभी भी संबंध बना रहे हैं। और यहाँ पर कुपत आई है तो पवन कुमार दास की आई है, उसके साथ दरिंदगी की गई और उसको न्याय अभी तक नहीं मिला है। दोस्तों ऐसी ऐसी विभत्सना यहाँ पर हो जाती हैं, ऐसे ऐसे दरिंदे लोग इस समाज के अंदर रहते हैं। आप क्या कहना चाहोगे इन लोगों के बारे में, अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो उनको शेयर ज़रूर कर दिया करें। और मैं बार बार कहता हूं कि अवैध संबंध रखोगे किसी से तो उसका अंजाम बहुत खतरनाक और भयावह होता है। हो सकता है आज आपको अंजाम नज़र ना आए, लेकिन अंततः वह अंजाम नज़र आता है। ज़िंदगियां तबाह हो जाती हैं, घर तिनके की तरह बिखर जाते हैं, रिश्ते खराब हो जाते हैं इस अवैध संबंध के चक्कर में। कभी भी इन चक्करों में ना पड़े, ज़िंदगी को सात्विकता शुद्धता से जिएं, ऊपर वाले का नाम लें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें। जय हिंद, जय भारत।